सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आप सभी का पुनः मेरे brajacademy YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ iti exam से related top 20 most important question बताने वाला हूँ, जो आपके फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सो यदि आपने अभी तक इन क्वेश्चन को देखा नहीं है, याद नहीं किया है, तो आप फटाफट इन क्वेश्चन को ज़रूर रिवीजन कर लो, क्योंकि ये आप क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली। तो इस वीडियो को ज़रा भी स्किप जरूर ना करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यदि कोई प्रॉब्लम जाती तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देते, बता दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिएगा अपने दोस्तों को शेयर वीडियो जरूर जरूर करिएगा। तो चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर में कितने पीएन संगम होती हैं? ऑप्शन दिया गया एक, दो, तीन, चार। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे कि ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर में दो पीएन संगम होते हैं। तो आप सोचते होंगे दो पीएन जंक्शन कौन कौन से? तो आपको बता दूं इलेक्ट्रॉन और होल्स, ये दो पीएन जंक्शन होते हैं ट्रांजिस्टर में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एससीआर में कितने पीएन जंक्शन संगम होती हैं? ऑप्शन दिए गए हैं एक, दो, तीन, चार। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन हो, तीन होगा। नेक्स्ट है डीसी जनरेटर का कार्य सिद्धांत, तो अन्योन्य प्रेरण, फैराडे का विद्युत चुम्बकीय प्रेरण नियम, ओम का नियम, क्लर्क का नियम। तो जिसका जो राइट आंसर होगा फैराडे का विद्युत चुम्बकीय नियम प्रेरण क्या नियम होगा, क्योंकि जो डीसी जनरेट होता है वह हमेशा फैराडे के विद्युत चुम्बकीय प्रेरण के नियम पर कार्य करता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत। ऑप्शन दिया गया फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, अन्योन्य प्रेरण, फैराडे का नियम। तो जिसका राइट आंसर होगा अन्योन्य प्रेरण। जो ट्रांसफार्मर होता है सदैव अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्यरत होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर परिवर्तित करता है शक्ति, वोल्टेज, आवृत्ति, प्रतिरोध। इसको जो राइट आंसर होगा वो वोल्टेज होगा, कि जो ट्रांसफार्मर होता है हमेशा वोल्टेज को बढ़ाता घटाता है। उसका मेन कार्य होता है कि वह, वह सिर्फ वोल्टेज पर कार्य करता है ट्रांसफार्मर। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीय पदार्थ के बार बार चुंबकित और विचुंबकित होने वाली हानि। तो ऑप्शन दिया गया एंडी करंट हानि, आवृत्ति हानि, ताम्र हानि, हिस्टेरिस हानि। इसको जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा हिस्टेरिस हानि। जो चुंबक, जब चुंबक होता है उसके बाद चुंबकित और विचुंबकित होने के कारण जो आपन होती है हिस्टेरिस हानि होती है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रांसफार्मर कार्य करता है। ऑप्शन दिया ए सी, डी सी दोनों किसी पर नहीं। तो आपको मैं इसके पहले बता चुका हूँ जो ट्रांसफार्मर होता है सदैव ए सी पर ही कार्य करता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ए सी होगा, जो कि वोल्टेज पर कार्य करता है। आठ पोल सिंप्लेक्स वेव बाउंड जनरेटर में समांतर पथों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन क्या है दो, चार, छः, आठ। जिसका आंसर होगा दो होगा। जो आठ पोल के सिंपलेक्स वेव बाउंड जनरेट होते हैं उसमें समांतर पथों की संख्या दो होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है डीसी सीरीज मोटर का उपयोग किसमें होता है? ऑप्शन दिया गया है ब्लोअर, ग्राइंडर, होएस्ट, प्रेस। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा होएस्ट। जो डीसी सीरीज मोटर होता है उसका उपयोग हमेशा होएस्ट में किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क अधिक होता है? DC series motor, DC shunt motor, DC compound motor, सभी मोटरों का। तो जो मैं आपको बता दूं जो सबसे अधिक स्टार्टिंग टॉर्क होता है हमेशा डीसी सीरीज मोटर का होता है। और आपको ये भी बता दूं जो डीसी सीरीज मोटर होता है जब ये जब स्टार्ट होता है तो अपने क्षमता से पाँच परसेंट अधिक करंट लेता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है सीआरओ का पूरा नाम क्या है? तो ऑप्शन दिए गए हैं कार्बन रे ऑसिलोस्कोप, बी है carbon resistance resistant operator, C cathode resistant oscilloscope, D है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। तो जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। नेक्स्ट है डीसी जनरेटर में ब्रश होते हैं। ऑप्शन दिया गया है कार्बन के, अभ्रक के, सिलिकॉन के, चुंबक के। तो आप ये जानते होंगे, आपने दैनिक जीवन में देखा भी होगा, जो डीसी जनरेटर होता है उसमें जो हमेशा कार्बन जो ब्रश बने होते हैं वह कार्बन के बने रहते हैं। नेक्स्ट है आर्मेचर बनाया जाता है कार्बन की पत्तियों से, सिलिकॉन स्टील की पत्तियों से, चांदी से, सिलिकॉन स्टील को लेमिनेटेड पत्तियों से। तो जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, सिलिकॉन स्टील को लेमिनेटेड पत्तियों से। आपने देखा होगा जब आप कभी अपने घरों पे या दुकानों पे देखा होगा मोटर जो रहता है, मोटर में जो आर्मेचर होता है वो हमेशा सिलिकॉन की पत्तियों से बना रहता है, जिसमें जो सिलिकॉन की सिलिकॉन स्टील की पत्तियाँ होती हैं वो लेमिनेटेड होती है और आपस में जोड़कर आर्मेचर बनाया जाता है उनको। फिर इसका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा ट्रांसफार्मर में इनपुट सप्लाई से संयोजित बाइंडिंग होती है। ऑप्शन दिखा है ए प्राइमरी, सेकेंडरी, कंपाउंड, कोई भी। तो इसका जो राइट आंसर होगा पहले जान लीजिए, जो होगा इसका राइट आंसर प्राइमरी होगा। अब आप सोचेंगे कैसे, तो जो ट्रांसफार्मर इनपुट सप्लाई, जहाँ से अब हम ट्रांसफार्मर में अपन सप्लाई देते हैं तो हमारी इनपुट कहलाती है, और फिर जहाँ से हम प्राप्त करते हैं यानी किसी को देते हैं वो हमारी आउटपुट सप्लाई होती है। तो जहाँ से हम दिए सप्लाई वो इनपुट हुई, तो जो इनपुट सप्लाई होती है उसे हम प्राइमरी वाइंडिंग भी कहते हैं हिंदी में। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी परिपथ में शक्ति व्यय दस वाट है तथा परिपथ का प्रतिरोध दस ओम है तो परिपथ में वोल्टेज तथा धारा का मान क्या होगा? ऑप्शन दिया है एक वोल्ट दस एम्पियर, दस वोल्ट दस एम्पियर, दस वोल्ट सौ एम्पियर, दस वोल्ट एक एम्पियर। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा दस वोल्ट एक एम्पियर। ओके, एस सी आर में होते हैं, इसमें पूछा गया कि एस सी आर में कितने पी एन संगम होते हैं। जैसे आपको मैंने बता दिया था पहले कि एस सी आर में तीन P M P N junction होते हैं। अब अब उनका नाम आपको यहाँ पर जानने को मिलेगा। जो ऑप्शन दिए गए हैं anode base cathode, anode gate cathode, emitter base collector, source drain gate. तो जो इसका राइट आंसर होगा एनोड गेट कैथोड। जो एस सी आर में तीन जंक्शन होते हैं उनका नाम होगा एनोड गेट कैथोड होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फ्यूज कहाँ जोड़ा जाता है? ऑप्शन देगा चालक और न्यूट्रल के बीच में, फेज और न्यूट्रल के बीच में, फेज और अर्थ के बीच में, फेज और चालक के बीच में। तो आपने कभी देखा होगा जब आपके बोर्ड में सप्लाई जो आती है, बोर्ड में जब सप्लाई आती है आप देखे होंगे, आपने अपने बोर्ड में देखा होगा जो हमेशा फेज होता है या कि एमसीबी आपने देखा होगा हमेशा फेज तार पे जोड़ा जाता है फ्यूज़। ओके, जो फ्यूज़ होता है हमेशा फेज और चालक जिसको अपन सप्लाई दे रहे हैं उसके बीच में जोड़ा जाता है, ताकि जब ओवरलोड करंट हो, ओवरलोड से बचा जा सके, इसलिए फ्यूज़ का उपयोग किया जाता है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है एक बाइंडिंग वाला ट्रांसफार्मर है।
ऑप्शन दिए गए हैं compound transformer, primary transformer, auto transformer, shunt transformer. तो आपको बता दूं जो कंपाउंड ट्रांसफार्मर होता है उसमें केवल दो वाइंडिंग होती है, शंट फील्ड वाइंडिंग और सीरीज फील्ड वाइंडिंग। इसका जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है, प्राइमरी ट्रांसफार्मर, इसमें भी दो प्रकार की वाइंडिंग होती है, इनपुट वाइंडिंग और आउटपुट वाइंडिंग। ओके, इसके बाद है ऑटो ट्रांसफार्मर। ऑटो ट्रांसफार्मर में केवल एक वाइंडिंग होती है, शंट ट्रांसफार्मर में भी एक ही वाइंडिंग होती है। लेकिन यहाँ पर पूछा क्या है एक वाइंडिंग वाला ट्रांसफार्मर, तो एक वाइंडिंग वाला ट्रांसफार्मर केवल ऑटो ट्रांसफार्मर में होता है। नेक्स्ट है बैक ईएमएफ का मान आर्मेचर के ईएमएफ से होता है। ऑप्शन दिया है कम, अधिक, बराबर, अनंत, जिसका राइट आंसर होगा कम होगा। जो बैक ईएमएफ का मान होता है आर्मेचर के ईएमएफ से हमेशा कम होता है। इस प्रकार हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तथा हमारे इस टॉपिक का ये बीसवां लास्ट क्वेश्चन है। सो यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके यदि यदि आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको इस वीडियो में क्या प्रॉब्लम है, आपको क्या समझ में नहीं आया, आप मुझे बता सकते हैं। और इसी तरह वीडियो पाने के लिए भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अधिक जा और इससे इसी टाइप की वीडियो हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिए, तो आप वहाँ से जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं आप। मैंने इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और यह वीडियो दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो हम चल अपना लास्ट क्वेश्चन कंप्लीट ही कर लेते हैं। चलो, आर्मेचर का प्रतिरोध होता है एक हज़ार ओम, सौ ओम, दस ओम, एक ओम। तो इसका जो राइट आंसर होगा एक ओम होगा। जो आर्मेचर का प्रतिरोध होता है हमेशा एक ओम होता है। सो इस प्रकार आज का हमारे वीडियो कंप्लीट हुआ। सो यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिए। So thanks for watching my video.